tejashwi yadav की पत्नी राजश्री जो है अब राजद के लिए लक्ष्मी साबित हो रही हैं। जब से उनका पैर राबड़ी आवास में पड़ा है तब से tejashwi yadav और राजद को फायदा ही फायदा हो रहा है। अब हम आपको फायदे बताएंगे कि जब से राजश्री आई हैं तब से तेजस्वी को कितना फायदा हुआ है। देखिए, 10 दिसंबर 2021 को tejashwi yadav ने दूसरे धर्म की लड़की से लव मैरिज किया और उसके बाद लगातार बिहार की राजनीति में ये खबर चल रही थी कि अब तेजस्वी के साथ यादव वोटर नहीं रहेंगे क्योंकि tejashwi yadav ने दूसरे धर्म की लड़की से शादी कर लिया है। लेकिन राजश्री के आने से तेजस्वी को खूब फायदा हुआ, इतना फायदा कि राजद के जो भी नेता हैं अब वो राजश्री को लक्ष्मी मानने लगे हैं। पहला फायदा हुआ कि 5 एमएलसी जो है वो इनके जीत गए। स्थानीय निकाय कोटे से जो चुनाव हुआ उसमें 5 एमएलसी जीते, जिसमें से 3 एमएलसी स्वर्ण समाज से थे, भूमिहार थे, और 2 एमएलसी अदर कास्ट के थे। तो इससे ये फायदा हुआ तेजस्वी को कि इनकी जो पार्टी है वो ए टू जेड की तरफ आगे बढ़ गई। और दूसरा फायदा हुआ कि कम विधायक होते हुए भी इनके 3 एमएलसी जो है वो सदन में चले गए। हमने आपको पहले ही बताया था कि उस समय जब विधायक कोटे से एमएलसी का चुनाव हो रहा था, 31 विधायक चाहिए था, 31 विधायक एक एमएलसी को चुनता है, लेकिन तेजस्वी के पास विधायक की संख्या जितनी थी उसमें 15 विधायक कम पड़ रहे थे, लेकिन कोई समर्थन नहीं दे रहा था। अंत समय में माले ने अपना समर्थन दिया और तेजस्वी के 3 एमएलसी जो है वो जीतकर सदन में पहुंच गए। तीसरा फायदा हुआ कि बोचहा में उपचुनाव हुआ, उसमें tejashwi yadav का उम्मीदवार जो है वो जीत गया। चौथा फायदा हुआ ओवैसी के 4 विधायक जो हैं वो राजद में शामिल हो गए। पांचवा फायदा हुआ राजद ए टू जेड पूरी तरीके से बनकर तैयार हो गई है। और छठा फायदा हुआ पार्टी सत्ता में आ गई, tejashwi yadav फिर से उप मुख्यमंत्री बन गए। और सातवां फायदा तो आपको याद ही है कि 2 जगहों पर उपचुनाव हुआ, मोकामा में तो tejashwi yadav ने जीत हासिल कर ही ली, गोपालगंज में भी tejashwi yadav के उम्मीदवार ने अच्छा प्रदर्शन किया और जो बीजेपी के कैंडिडेट थे उनसे मात्र 2200 वोटों से हार गए। पिछली बार 35,000 वोटों से साधु यादव के मामा बीएसपी से चुनाव लड़ रहे थे, वो हारे थे। और इस बार राजद के कैंडिडेट ने ये साबित कराया कि गोपालगंज में आज भी लालू यादव का चलता है, आज भी tejashwi yadav का सिक्का वहां पर चलेगा। tejashwi yadav थोड़े से अगर टाइट होंगे तो गोपालगंज का सीट भी राजद का हो जाएगा। ये सारे फायदे तेजस्वी को कब हुए? जब tejashwi yadav की पत्नी जो है वो राबड़ी आवास में आई और लगातार राजद को फायदा ही फायदा हो रहा है। अब देखिए किस तरीके से कहा यह भी जा रहा है कि 2023 तक tejashwi yadav मुख्यमंत्री बन जाएंगे। अगर tejashwi yadav मुख्यमंत्री बने तो उसके पीछे किसी का अगर हाथ होगा तो वो tejashwi yadav की पत्नी का हाथ होगा। कहा यह भी जाता है कि हर सफल व्यक्ति के पीछे किसी ना किसी औरत का हाथ होता है। तो ल-, ऐसा प्रतीत हो रहा है कि tejashwi yadav के सफलता के पीछे tejashwi yadav की पत्नी का हाथ है। बहरहाल इस खबर में इतना ही। बने रहे हमारे साथ और देखते रहे The India Top.